नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई हिंदी डेली मार्केट एनालिसिस में वीडियो में। आ, वीकेंड है तो वीकली एनालिसिस करते हैं हम लोग सबसे पहले, और फिर बात करेंगे कि जो हमने प्रीवियस एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का हो सकता है, इस वीक में हमें मार्केट किस तरह का दिखाई दे रहा है। तो <clears throat> दोस्तों आपको याद होगा ये जब पिछले वीक में ये कैंडल बना था तो हमने कहा था मार्केट में आपको और डाउन साइड देखने को मिल सकता है, परंतु आपको वेट करना है कि बस जब ये पर्टिकुलर कैंडल का लो मार्केट क्रॉस करेगा तब आप मार्केट में सेल साइड पर पोजीशन बिल्कुल बना सकते हैं। और पिछले कुछ दिनों से हम लोग आ, आ, दो तीन दिनों से मतलब कुछ दिनों तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा <laughs> दो तीन दिनों से हम लोग मार्केट में ये बोल रहे हैं कि बॉस कॉल सेल करना मार्केट में एक अच्छा ट्रेड रहेगा, या आप कॉल स्प्रेड भी बना सकते हैं, मार्केट में स्प्रेड भी इसके बनाए जा सकते हैं। तो ये एक अच्छा ट्रेड हमने मार्केट में आइडेंटिफाई करके रखा हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं कि अभी जो वीक दिखाई दे रहा है इस वीक की आगे इम्प्लीकेशन हमें कैसी दिखाई देती है। देखिए ये जो कैंडल मार्केट ने क्लोज दिया है ये किसी भी तरह की कोई बढ़िया कैंडल नहीं है, ठीक है। ये कोई भी बहुत अच्छी कैंडल नहीं है मार्केट के लिए, आ, मार्केट के लिए ऊपर जाने के लिए। और दूसरी बात आप यहाँ पर देखेंगे कि मार्केट में ये जो पर्टिकुलर चैनल है, ये जो चैनल इतने टाइम से मार्केट चलता आ रहा है, इसको इसके नीचे मार्केट ने क्लोज देना शुरू करा है, ठीक है। तो अब देखिए एक यहाँ पर दो बातें हो सकती हैं। ये एक जो ब्रेकआउट है, मतलब जो डाउन साइड में मार्केट ने ब्रेक ब्रेकडाउन दिया है, ठीक है, ये एक तो मार्केट में और नीचे साइड पर कंटिन्यू हो सकता है, या फिर मार्केट में एक तुरंत आपको रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है इस वीक में, ठीक है। ये दोनों ही केसेस हैं। तो पिछले पिछले दिनों में मैंने आपसे कॉल सेलिंग के लिए क्यों कहा था या फिर स्प्रेड्स के लिए मैंने क्यों कहा था कि बस अगर मार्केट मान लीजिए कि हम हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि मार्केट ये एटीन थाउजेंड के जोन में मार्केट आ, कुछ सपोर्ट वगैरह ले सकता है, तो हमने कहा था अगर मार्केट यहाँ पे सब आ, थोड़ा सा टाइम पास करता है तो भी आपको यहाँ पर प्रॉफिट होगा, अगर मार्केट नीचे चला जाता है यहाँ से तो भी आपको प्रॉफिट होगा। आपको अपना प्रॉफिट बुक करना पड़े, मतलब आपको स्टॉप लॉस लेना पड़ेगा अगर मार्केट अपसाइड पर मोमेंटम करता है, ठीक है। तो इस केस में आपको केवल स्टॉप लॉस लेना पड़ता। अभी भी मैं आपसे यही कहूँगा कि यहाँ पर कॉल सेलिंग करना एक बहुत अच्छा ट्रेड रहेगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए मार्केट एक दो दिन मार्केट नीचे भी गिरता है या समय निकालता है मार्केट, तो भी आपको वहाँ पर प्रॉफिट कॉल सेलिंग में या बेयर कॉल स्प्रेड में, ठीक है, बेयर कॉल स्प्रेड में आप प्रॉफिट करते रहेंगे। आपको किसी भी तरह की चिंता की ज़रूरत नहीं होगी मार्केट में, ठीक है, ट्रेड लेने के लिए बेयर कॉल स्प्रेड बिल्कुल मार्केट में आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मेरी एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट में आपको पिछली बार मैंने ये चीज़ कही थी कि अगर मार्केट ये लेवल अगर निकाल देता है, ये जो ट्रेंड लाइन का लेवल है ये मार्केट अगर निकाल देता है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल ये हो जाएगा, ठीक है, विच इज़ अराउंड सेवनटीन थाउजेंड. जब तक कि ये पर्टिकुलर पिवट कायम है मार्केट में तब तक आ, कोई मतलब आ, दिक्कत हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ से मार्केट अपसाइड पर गया, फिर मार्केट नीचे आया, फिर अपसाइड पर गया, फिर मार्केट नीचे आ रहा है, ठीक है। तो कोई मेरे हिसाब से इतने कोई चिंता के विषय तो नहीं है अभी, ठीक है। देखिए अभी ये जो समय है ना, यहाँ पर क्या होगा ना कि न्यूज़ में आपको टॉपिक्स मिलने शुरू हो जाएंगे, न्यूज़ में आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक मिलेंगे। कुछ लोग कहेंगे कि भाई अभी ये रिसेशन शुरू हो चुका है, ठीक है, और कुछ लोग आ, मतलब आ, अभी कोविड का भी जिक्र शुरू हो गया है, ठीक है। तो हालांकि ये जो कैंडल है अभी किसी भी तरह की ऐसी कोई कैंडल नहीं है मार्केट में गिरना, मार्केट ऐसा नहीं शुरू हुआ है कि बस मार्केट नीचे ही घुस जाएगा, ठीक है। परंतु हमें एज अ ट्रेडर मेरे हिसाब से आपको न्यूज़ से केवल इसलिए दूर रहना चाहिए क्योंकि अगर मान लीजिए मार्केट नीचे आकर यहाँ पर कोई एक बुलिश price action बनाता है, ठीक है, परंतु इस वक्त पर भी मार्क न्यूज़ में आपको मार्केट के लिए बुरी बुरी चीज़ें ही सुनाई दे रही होंगी, तो आपकी यहाँ पर क्या ना हिम्मत नहीं होगी मार्केट में बाय करने के लिए। आपको चार्ट्स पर बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर मुझे थोड़ा सा बुलिशनेस दिखाई दे रहा है। आपके मतलब आ, आप मतलब मान लीजिए आप दस क्वांटिटी से ट्रेड कर रहे हैं तो आप एक क्वांटिटी में भी मार्केट में पैसा नहीं डाल पाएंगे because of fear in the news, ठीक है। तो उसको फॉलो करने की बजाय हम लोग चार्ट्स पर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो बिल्कुल देखिए, मैं इस बात से बिल्कुल इनकार नहीं करता हूँ कि यहाँ मतलब किसी को भी नहीं पता कि हमारा एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट यहाँ से मे बी इस तरह चला जाए, ठीक है, और मे बी ऐसा हो कि मार्केट फिर से इस तरह की कैंडल बना दे, ठीक है। तो कभी भी हम ये तो एंटिसिपेट मार्केट में करके नहीं जाएंगे कि आ, ऐसा ही होगा। हम हमेशा बात जो करते हैं यहाँ पर, हम यही करते हैं कि ऐसा हुआ तो हमें क्या करना है, ठीक है, उसी के लिए हमें अपने आप को प्रिपेयर करना है। हम कभी, और आप ये मान के चलिए जीवन में चाहे जनरल लाइफ हो चाहे मार्केट हो, किसी भी जगह पर आप कभी ये नहीं सोच कर सोच कर जा पाएंगे कि नहीं ऐसा ही होगा। जनरल लाइफ में भी आप नहीं सोच सकते, राइट। आप हमेशा अपने आप को इस चीज़ के लिए प्रिपेयर करते हो कि बॉस ऐसा हुआ तो ऐसा करूँगा, ऐसा हुआ तो ऐसा करूँगा, ठीक है। वही अप्रोच आपको मार्केट में भी रखनी है। कभी देखिए किसी भी चीज़, कोई भी चीज़ का हम मतलब सिंपल सी है, लाइफ में कोई भी शॉर्टकट नहीं है बॉस, ठीक है। तो अभी जो कैंडल दिखाई दे रही है कोई भी बढ़िया कैंडल नहीं है मार्केट के लिए, तो ये मार्केट फिर से यहाँ से एक आपको डाउनवर्ड्स मोमेंटम ज़रूर देना चाहेगा, ठीक है। अब मे बी हो सकता है कि next week market downwards momentum दे के फिर से अपसाइड पर मूवमेंट कर जाए, ठीक है, या फिर एक डाउनवर्ड्स क्लोजिंग इस तरह की दे दे। तो हमारे लिए दोनों ही केस में एक अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा कॉल सेल करना, ठीक है। आप पुट स्प्रेड भी बना सकते हो, पुट पुट बाय करके या पुट स्प्रेड भी यहाँ पे आप बना सकते हो, परंतु उसके लिए आपको बहुत ट्रेल टाइटली करना पड़ेगा क्योंकि अगर मार्केट में बुलिश मोमेंटम आता है तो वहाँ पर आपका पैसा जा सकता है, परंतु कॉल में फिर भी आपके पास समय रहेगा। BANKNIFTY की भी आप बात करेंगे तो कोई भी बढ़िया कैंडल BANKNIFTY में भी नहीं है। ये पिछले पाँच छः वीक का जो मोमेंटम है ये केवल एक कैंडल खा गई यहाँ पर, ठीक है। ये जो पिछले पाँच छः वीक में जो भी मोमेंटम किया था ये पूरा एक कैंडल मार्केट ने खा के चली गई है।
तो यहाँ पे भी मेरी एक्सपेक्टेशन फिर से मार्केट से यही होगी कि बॉस यहाँ पर और आपको डाउनवर्ड मोमेंटम या तो देखने को मिल सकता है या फिर मार्केट में आपको एक रिवर्सल भी मे बी देखने को, एक सेलिंग प्रेशर के बाद मार्केट में अपसाइड मोमेंटम भी देखने मिल सकता है, बिकॉज जो BANKNIFTY है वो इस पर्टिकुलर जोन में आ रहा है जहाँ पर, जहाँ पर मार्केट ने ये इतने समय से रेजिस्टेंस लिया था, इस पर्टिकुलर जोन में हमें BANKNIFTY फिर से देखने को मिलेगा, ठीक है। और Nifty में भी आप अगर देखेंगे तो अगर मैं ये ट्रेंड लाइन कनेक्ट करता हूँ जो इतने लॉन्ग टर्म ब्रेकआउट मार्केट ने दिया है, ठीक है, अगर मतलब ऐसा तो मैं नहीं कहूँगा बिल्कुल भी कि भाई यहाँ तक मार्केट नीचे आ सकता है, परंतु एक एक्सपेक्टेशन मेरी है कि मार्केट या तो इसी के आसपास से 17,600 500 के आसपास से फिर से अपसाइड पर मोमेंटम कर सकता है। परंतु देखिए फिर से मैं वही कहूँगा कि यहाँ पर आप किसी भी चीज़ को एंटिसिपेट मत करके चलिए कि बॉस नहीं ऐसा ही होगा, ठीक है। हमें लेवल्स टू लेवल मार्केट को प्ले करना है और हमारी एक्सपेक्टेशन ये है कि मार्केट में थोड़ा सेलिंग प्रेशर और आना चाहिए बिकॉज ऑफ दिस कैंडल, ठीक है। ऐसा कब, ऐसा बहुत कम चांसेस है मार्केट में कि बस मार्केट यहाँ पर ओपन हो और फिर से एक बुलिश कैंडल इस तरह की बना दे आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप ट्रेड वैसे भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर मार्केट मान लीजिए फ्लैट ओपन होता है, मार्केट नीचे क्रॉस करता है, तो यहाँ पर कॉल सेलिंग पोजीशन बेस्ट है मेरे हिसाब से और ज़्यादा कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। बढ़ते हैं हम लोग डेली के एनालिसिस की तरफ। तो डेली मैंने आपसे कल भी ये चीज़ कही थी, फ्राइडे के एनालिसिस के मैंने कहा था कि बस कॉल सेलिंग ही करिए आप, ठीक है, या फिर स्प्रेड्स बना सकते हैं, कॉल कॉल स्प्रेड्स बना सकते हैं आप, बिकॉज यहाँ पर बेस्ट बेस्ट चीज़ क्या है कि अगर मार्केट मान लीजिए यहाँ पे समय भी बिताता तो भी हमें प्रॉफिट मिलता, अगर मार्केट नीचे जाता तो भी प्रॉफिट मिलता, ठीक है। तो मार्केट ने नीचे एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दिया है, तो यहाँ से सबसे पहला मेरा ऐसा रहेगा कि मार्केट में कि अभी भी आप कॉल सेलिंग की तरफ ही अपने आप को इंक्लाइंड रखिए। अगर मार्केट मान लीजिए कि फिर से एक डाउनवर्ड मोमेंटम आता है और फिर मार्केट एक अपसाइड पर मोमेंटम करने की कोशिश करता है, तब हम यहाँ पे सोचेंगे कि हमें किस तरह से रिएक्ट करना है उस पर्टिकुलर जगह पर, ठीक है। दूसरी बात अगर आप देखेंगे इंट्राडे बेसिस पर तो आ, मूड आप हमें अपना इंट्राडे में भी जो आ, थोड़ा बायसनेस है वो बेरिश साइड पर ही बना के रखिए, ठीक है। क्योंकि आप देखेंगे कि यहाँ से जैसा मैंने आपको पिछली बार भी ये चीज़ कही थी कि मार्केट में अगर मोमेंटम आपको देखना है तो केवल ये देखो कि बस कि स्विंग्स हाई कैसे बन रहे हैं, ठीक है, स्विंग हाई स्विंग लो कैसे बन रहे हैं, तो आपको ये समझ में आ जाएगा मार्केट अपने लोज को, प्रीवियस लोज को मार्केट ब्रेक करता हुआ चल रहा है। तो अगर मार्केट मान लीजिए गैप अप भी ओपन होता है, तो जैसे यहाँ पर एक गैप अप ओपन हुआ था तो तुरंत मार्केट के लिए, मार्केट में सेलिंग के लिए आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर किसी तरह का गैप अप आपको दिखाई देता है तो यहाँ पर भी मैं बेरिश साइड पर ट्रेड लेना ही पसंद करूँगा। इधर आप कॉल सेल कर सकते हैं, पुट बाई कर सकते हैं, ठीक है। पुट बाय अगर करेंगे तो स्प्रेड के साथ करिए तो ज़्यादा अच्छा होगा मेरे हिसाब से। वहाँ पर आपको थोड़ा आपका प्रीमियम कम जाएगा आपके हाथ से और जो टाइम डीके है वो आपके अगेंस्ट थोड़ा सा कम काम करेगा, ठीक है।
और अगर market फ्लैट ओपन होकर नीचे जाता है तो भी मेरी एक्सपेक्टेशन market से सिंपल सी यही है कि market डाउनवर्ड्स में ही क्लोजिंग दे सकता है, ठीक है। और अगर आपको फिर से हमें बाय कब करना है, देखिए सिंपल सा है कि यहाँ से जैसे इस तरह से market नीचे आया, अपसाइड पर गया, फिर सेलिंग आई और फिर अपसाइड पर इस तरह से मूव कर रहा है, तो हमें यहाँ पर बाय के लिए सोचना है। तो जब तक ऐसा नहीं होता है, बुलिश price action नहीं बनता, तब तक मेरे हिसाब से कोई भी बाय करने का market में अभी सेंस नहीं है, ठीक है। BankNifty भी सिंपल सा वही आ, मेरा व्यू यहाँ पर भी यही है कि market नीचे आ रहा है, जो प्रीवियस हाई है उनको नहीं तोड़ पा रहा है और प्रीवियस लोज को तोड़ता जा रहा है market. तो यहाँ पर भी अगर market गैप अप ओपन होता है तो पहला मैं सेलिंग के लिए market में देखूंगा, और अगर फ्लैट ओपन होकर या नीचे साइड पे जाता है तो भी मैं सेलिंग के लिए market में प्लान करूँगा, कॉल सेलिंग प्रेफर करूँगा। बात आती है कि अगर market गैप डाउन ओपन हो जाता है तो थोड़ा सा फिर आपको वेट करना पड़ेगा, price action का वेट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि फिर क्या है कि इतने समय से market में कोई भी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग नहीं आई है, तो यहाँ से मे बी market फिर प्रॉफिट बुकिंग आ, आ सकती है, ठीक है। तो गैप डाउन के केस में थोड़ा सा आपको सतर्क होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जिन लोगों ने भी सेल किया है, ठीक है, यहाँ पर आर्ली चार्ट पर एक भी ग्रीन कैंडल नहीं है, ठीक है, ये पंद्रह मिनट की ग्रीन कैंडल है आर्ली चार्ट पर, तो कोई सेंस नहीं बनता राइट इसका। आ, तो यहाँ से आप देखेंगे कोई भी मौका ही नहीं है market में पार्टिसिपेंट्स के पास कि बुक कर ले हमारा प्रॉफिट, ठीक है। तो अगर market गैप डाउन ओपन हो जाता है तो उस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। थोड़ा सा वेट करिए, उस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग आने दीजिए, उसके बाद market price action बनाता है, उसके बाद market में ट्रेड करिए। हड़बड़ा के मत घुसिए market में कि अरे यार मेरे से मेरे हाथ से इतना बड़ा प्रॉफिट तो निकल गया, अरे यार यहाँ पर market दो दो सौ पॉइंट नीचे ओपन हो गया, ऐसे में पैसा नहीं बना पाएंगे, ठीक है। Open interest की बात करते हैं तो open interest एटीन थाउजेंड पे बहुत ज़्यादा है, मतलब एटीन थाउजेंड से ऊपर पूरा रेजिस्टेंस आपको ही दिखाई दे रहा होगा। BankNifty में बात करेंगे तो फोर्टी टू थाउजेंड से ऊपर आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे साइड पर कोई बढ़िया सपोर्ट नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। FII DII data की बात करी जाए तो यहाँ पर यहाँ पर भी ऑप्शन एक्टिविटी में पुट्स बहुत अच्छे क्वांटिटी में बाय हुए हैं, कॉल्स भी बाय हुए हैं, पर उतने बड़े क्वांटिटी में यहाँ पर बाय होते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। एक मैंने आपको उस दिन भी ये चीज़ बोली थी, दो तीन दिन पहले भी बोली थी कि यहाँ पर देखेंगे तो net FII future open interest जो है वो अब यहाँ पर नेगेटिव में दिखाई दे रहा है, ठीक है, नेट शॉर्ट है वो फ्यूचर्स में, तो ये थोड़ा सा चिंता का विषय है मेरे हिसाब से market के लिए। आ, परंतु देखते हैं आगे किस तरह का हमें आ, इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। तो कुल मिला के मेरा अभी आपसे यही कहना है कि market में अभी के लिए तो कॉल सेलिंग करना ही एक बेहतर ट्रेड है, यहाँ पर किसी भी तरह की बाइंग अपॉर्चुनिटी मत ढूंढिए, ठीक है। और बेरिश ट्रेड का ही आप ट्राई करिए इंट्राडे में भी, और पोजिशनल बेसिस पर भी हम कॉल स्प्रेड पुट स्प्रेड भी बना सकते हैं, परंतु ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ पुट स्प्रेड बनाने पड़ेंगे, कॉल स्प्रेड बनाए जा सकते हैं, कॉल सेल किए जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये तो बात रही Nifty और BankNifty की। बढ़ते हैं हम लोग dollar की तरफ। dollar भी अभी भी देखिए उसी पर्टिकुलर जोन में है जो हमने आ, आ, कहा था कि बस यहाँ से अपसाइड मोमेंटम देखने के <coughs> यहाँ से अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, परंतु अभी भी उसी जोन में है। तो मैं यहाँ पर भी आपसे यही कहूँगा कि यहाँ पर भी पुट सेलिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढिए आप, यहाँ से पुट सेल करते रहिए। और अगर मार्केट ये प्रीवियस लो को ब्रेक करना शुरू करता है, मतलब ये हाई बनाया, फिर एक लो बनाया, फिर एक हाई बनाया, फिर यहाँ से अगर लो क्रॉस करता है तो यहाँ पर अपना एस एल बुक कर लीजिए या प्रॉफिट अगर है तो उससे प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, Sensibull Hindi चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा कर ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.